दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए वार्षिक परीक्षा 2024 विषय हिंदी का संपूर्ण प्रश्न पत्र देखने वाले हैं। आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए जरूर देखेगा। साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। पहले नोट दिया गया है, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, कोई भी प्रश्न आपको छोड़ना नहीं है, जितना आता है उतना आप अवश्य करें। इस प्रश्न पत्र में पूछे गए सभी प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, आप लोग इनको ज़रूर तैयार करके जाएं। पहला प्रश्न है, निम्न पंक्तियों में से किसी एक का संदर्भ सहित अर्थ लिखिए। आठ अंक यहाँ को से आपको मिलेंगे, दो अंक संदर्भ लिखने के और छः अंक आपको अर्थ लिखने के मिलेंगे। तो संदर्भ कैसे लिखेंगे, तो आप संदर्भ में लिख दीजिएगा, पहले हेडिंग लिखिएगा संदर्भ, उसके बाद उसके अंतर्गत लिखना है प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्यपुस्तक प्रज्ञा के नीड़ का निर्माण फिर फिर कविता से ली गई हैं। इसके रचयिता हरिवंश राव बच्चन हैं, हरिवंश राय बच्चन हैं। तो इस प्रकार से जो है इसका हो जाएगा आपका संदर्भ। इसके बाद इसका जो है आपको अर्थ लिखना है। तो का वाला जो है, जो लेसन आपका है नीड़ का निर्माण फिर फिर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से पंक्तियाँ आने की संभावित संभावना, संपूर्ण संभावना है। तो आप लोग जो है इसको ज़रूर तैयार करें, पूरा लेसन आप अच्छे से। तो आइए देखते हैं कि इन पंक्तियों का क्या अर्थ होने वाला है। तो पंक्तियाँ पहले देखो लिखी गई हैं कि रात सा दिन हो गया फिर रात आई और काली, लग रहा था अब न होगा इस निशा का फिर सवेरा, रात के उत्पात भय से भीत कर जन जन भीत कण कण, किंतु प्राची से उषा की मोहिनी मुस्कान फिर फिर नीड़ का निर्माण फिर फिर। तो इसका अर्थ बच्चों इस प्रकार से आप लिखेंगे, हम बोले दे रहे हैं, आप लोग लिख लीजिएगा। आकाश में आंधी उठने से अचानक अंधेरा हो गया, धूल से भरे बादलों ने एकदम पृथ्वी को घेर लिया, इससे दिन रात्रि के समान अंधकार युक्त हो गया, रात्रि और भी अधिक अंधेरे वाली काली हो गई। ऐसा प्रतीत होता है मानो प्रकाश करने वाला सवेरा नहीं हो सकेगा। इस रात के तूफान और अंधकार से पृथ्वी का कण कण और जीव जगत भयभीत हो गया, परंतु पूर्व दिशा में सूर्य की किरणें चमकने से अंधकार दूर हो गया। इससे हे पक्षी निराश ना हो और प्रेम का निमंत्रण देकर फिर से निर्माण कार्य कर नए घोंसले को निर्मित कर। तो इस प्रकार से इसका जो है आपको अर्थ लिखना है व्याख्या के रूप में। तो आपको पूरे आठ अंक यहाँ से मिल जाएंगे। इसके बाद है देखो क्वेश्चन नंबर दो, निम्न शब्दों के अर्थ लिखिए। यहाँ पे दो अंक आपको मिलेंगे। पीहर, पीहर का अर्थ होता है मायका। दुर्गति, दुर्गति का अर्थ होता है दुर्दशा। आह्वान का अर्थ होता है बुलाना। अदम्य का अर्थ होता है जिसे दबाया ना जा सके। तो इनके अर्थ आप लिख दीजिएगा, दो अंक आपको पूरे मिल जाएंगे। देखो बच्चों, जो हर ज़िले में जो है आपका पेपर अलग-अलग हो जाता है, इसलिए मॉडल पेपर आपको जो है अलग तरीके से लग रहा होगा, लेकिन जो हमारे वहाँ जो प्रश्न पत्र चलता है सेम इसी पैटर्न पर आधारित होता है। तो आप लोग ये मत समझें कि हम आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं या आप जो है बेवकूफ़ बन रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, आपके सिलेबस से संबंधित है। तो आप प्रश्नों को तैयार करेंगे तो आप अच्छा कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पे दस अंक आपको मिलेंगे, दो दो अंक का एक प्रश्न है, पांच प्रश्न यहाँ पूछे गए हैं। तो इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके जाएं। बस सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौर से गुजर रही थी, इस वाक्य से लेखक का क्या तात्पर्य है? तो इस प्रश्न को आप अपनी गाइड से या फिर जैसे सर ने लिखवाया है वैसे आप तैयार कर सकते हैं। जूही ने अंग्रेजी सेना का मुकाबला कैसे किया? बचपन में लेखक को स्वामी दयानंद जी की जीवनी क्यों पसंद पसंद थी? घा नंबर क्वेश्चन है, नर्मदा कुंड से आगे की यात्रा को लेखक ने नया अध्याय क्यों कहा? और अंगा प्रश्न है, सोना जंगल के प्रवेश से गांव में कैसे आ गई? तो इन प्रश्नों को आप तैयार करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर चार दिया गया है, निम्नलिखित अवतरण का हिंदी में अर्थ लिखो। यहाँ से आपको पाँच अंक मिल जाएंगे, एक प्रश्न यहाँ से आने वाला है। भारवि बाल्यकाले महता परिश्रमेण विद्यायाम अर्जितवान, इसका अर्थ बच्चों हो जाएगा भारवि ने बाल्यकाल में बहुत परिश्रम से विद्या प्राप्त की। इसके आगे का जो अर्थ आप लिखेंगे, तस्य विलक्षण विलक्षणा प्रतिभा, तो इसका अर्थ लिखेंगे उसकी विलक्षण बुद्धि काव्य रचना में भी प्रवृत्त थी, वह हमेशा विद्वानों की सभाओं में उपस्थित होता था। इतना जो है अर्थ आपका पूरा हो जाएगा पैराग्राफ का। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित के विलोम शब्द लिखो। तो जन्म का हो जाएगा मरण या जन्म का मृत्यु आप लिख सकते हो। ऊंच का नीच हो जाएगा, ऊंच का नीच विलोम हो जाएगा। आदान का प्रदान हो जाएगा, उन्नति का अवनति हो जाएगा। ये विलोम शब्द हो गए आपके। क्वेश्चन नंबर जो खा दिया गया है, निम्नलिखित शब्दों के तद्भव रूप लिखिए। तद्भव का मतलब है जो तत्सम से तद्भव हुए हैं, तत्सम से बदल के आए हैं, संस्कृत से बदल के शब्द आए हैं। प्रस्तर, प्रस्तर का मतलब होता है पत्थर, प्रस्तर का मतलब पत्थर होता है, लिखिएगा पत्थर आप। दंत का लिखेंगे दांत, दंत का दांत लिखेंगे। ओट, ओष्ठ, ओष्ठ का ओठ लिखना है, ठीक, ओठ या होठ, होठ आपको लिख देना है, ठीक। निंद्रा, निद्रा का अर्थ होता है नींद, निद्रा का अर्थ होता है नींद। तो इस प्रकार से इनके आप जो है तत्सम शब्द लिखिएगा। गा प्रश्न दिया गया है, शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो यहाँ पर देखो लिखा है चांद, चांद को लिख दीजिए चंद्रमा और शशि, चंद्रमा और शशि। जल का लिखिएगा नीर तोय, तालाब का लिखिएगा तड़ाग और <clears throat> ताल लिख दीजिएगा। बिजली का दामिनी होता है और एक और पर्यायवाची कोई ढूंढ लीजिएगा। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर छः, वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए। यहाँ पे तीन अंक आपको मिलेंगे। तीन है, जिस पर विश्वास ना किया जा सके, अविश्वसनीय। जिस पर विश्वास ना किया जा सके वो होता है अविश्वसनीय। और दूसरा है जिसका स्वर्गवास हो गया हो तो स्वर्गीय। वह स्थान जहाँ शव जलाए जाते हैं तो शमशान घाट। क्वेश्चन नंबर छः दिया गया है, निम्न प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यहाँ पे आपको चार अंक मिलेंगे और इनके उत्तर जो है एक शब्द में देना होता है। तो का प्रश्न लिखा है कि संगम तटे प्रति द्वादश वर्षम का लगति, तो का की जगह पर आपको लिखना है कुंभ मेला, कुंभ मेला। और खा जो क्वेश्चन दिया है कनक कुंभे किम आसीत, तो किम की जगह पर अमृतम लिखना है। क्या लिखना है? अमृतम, और इसका आंसर हो जाएगा कनक कुंभे अमृतम आसीत। क्वेश्चन नंबर सात दिया गया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ से आपको दो अंक मिलेंगे। और का देखो दिया गया है भोजः स्वरक्तेन एका श्लोकम अलिखत, तो यहाँ पर आपको जो रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है वो लिख दीजिएगा आप वटपत्रे, यहाँ पर भरना है वटपत्रे। और इसके बाद जो खा दिया गया है मुंजाः स्वयं पत्न्या सह तपोवनम जागम जगाम, तो ये हो जाएगा भोजम, यहाँ पे भरना है आपका भोजम। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ है, यमक अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। इसके बाद नौ नंबर क्वेश्चन दिया गया है, सरित अथवा नदी शब्द के रूप तृतीया व पंचमी विभक्ति के तीनों वचनों में लिखिए। और दस नंबर जो क्वेश्चन है, निम्न में से किसी एक पर निबंध लिखिए आठ अंक में, होली, गणतंत्र दिवस या विद्यार्थी जीवन, किसी एक पर आपको जो है निबंध लिखना है कम से कम दो पेज में, तब आपको पूरे आठ अंक मिलेंगे। तो ये बच्चों रहा प्रश्न पत्र जो कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए था, मॉडल पेपर। और आप सभी लोग इसको ज़रूर तैयार करके जाएं, इसमें पूछे गए सभी प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। इसके अलावा आप हमारे दूसरे चैनल Golden Pathshala 2.0 को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप सभी को यूपी बोर्ड से संबंधित बहुत सारी जानकारियाँ वहाँ से प्राप्त हो जाएंगी। और सामाजिक विज्ञान और गणित की तैयारी अगले वर्ष अगले सत्र में कराना स्टार्ट करेंगे। तो आप सभी लोग उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।